अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो फाइनली एक शॉकिंग न्यूज़ तमाम मुस्लिम्स के लिए, saudi arabia भी अब शराब की दुकान ओपन करने जा रही है। जी हाँ, चौंकिए मत, पूरा डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को। वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि जो भी डाउट्स है इससे रिलेटेड वो क्लियर हो सके। देखिए, saudi अरब में पिछले 70 साल से शराब ओपन नहीं है, अभी तक तो नहीं है, बट रिसेंट के 2 दिन में ख़बरें ये आ रही है कि जल्द ही एक हफ्ता के अंदर saudi अरब में, रियाद में जो कैपिटल है, राजधानी है saudi अरब का, वहाँ पे शराब की दुकान ओपन हो जाएगी। इससे पहले कुछ चीज़ें मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। आज से करीब 70 साल पहले की बात है, राजशाही ख़ानदान के एक प्रिंस ने शराब के नशे में एक पार्टी में इंग्लैंड का एक डिप्लोमेट को जान से मार दिया था। उस समय से शराब पे स्ट्रिक्टली पाबंदी है saudi अरब में। उसने क्यों मारा था ये भी बता दे रहा हूँ। वो प्रिंस जो है पार्टी में नशे में था, बहुत ज़्यादा शराब पी लिया था और भी ज़्यादा शराब मांग रहा था और उसको मना किया जा रहा था कि शराब मत पियो ज़्यादा, इसलिए नशे में उसने धूत होकर के जान से गोली मार दी थी। इसमें कोई शॉकिंग बात नहीं है। जहाँ तक मुझे लगता है नशे में इंसान होश खो बैठता है और वो कुछ भी गलत काम कर सकता है। नशे में होश रहता कहाँ लोगों को, इसलिए मैं ये नशा ड्रिंक्स बिल्कुल भी पसंद नहीं करता हूँ पर्सनली, बट लोगों को तो ज़बरदस्ती मना नहीं कर सकते। इस्लाम में भी हराम है नशा करना, गुनाह है। और saudi अरब को पूरा दुनिया के मुसलमान एक उम्मीद का नज़र से देखता है, क्योंकि saudi अरब में जो भी डिसीजन होता है ना, उससे बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है दुनिया भर के मुस्लिमों पे। अब देखिए, saudi अरब में जो है अभी क्या पाबंदी है शराब पे या कोई भी नशा पे, मनाही तो है ही, साथ में अगर कोई शराब पी रहा है उसको डिपोर्ट किया जा सकता है, जुर्माना लग सकता है, 100 कोड़े मारा जा सकता है, जेल हो सकता है और लाइफ टाइम के लिए बैन भी किए जा सकते हैं, ये है। लेकिन अभी खबर क्या आ रही मालूम है, सिर्फ डिप्लोमेट्स के लिए शराब की दुकान खुलेंगी जिसमें कुछ लिमिट में उनको शराब दिया जाएगा। भाई ये डिप्लोमेट कौन है मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए, दुनिया भर में जितने भी देश हैं, 207 या 209 कंट्री है, हर कंट्री का दूसरे कंट्री में अच्छा रिलेशन के लिए अपना एम्बेसी होता है और एम्बेसी में वो लोग अपने कंट्री से लोगों को भेजते हैं। जैसे हमारे इंडियन एम्बेसी है saudi अरब में, तो इंडियन एम्बेसी में जितने भी इंडियन काम कर रहे हैं, हम इंडियन वर्कर्स के लिए उनको बोला जाता है डिप्लोमेट्स। आप समझ रहे हो मेरी बात? सिर्फ अमीर लोगों के लिए शराब ओपन हो रही है सऊदी अरब में, गरीब के लिए अभी तक खबर नहीं है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि भाई दुनिया में पैसे का बड़ा अहमियत है, अमीर बनो, अमीर बनोगे ना तो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, सब कुछ जायज़ हो जाता है। सऊदी अरब भी झुक जाता है अमीर के सामने, लेकिन गरीब के लिए रिस्ट्रिक्शन रहता है। हालांकि मैं सपोर्ट नहीं कर रहा शराब जो ओपन किया इसको गलत वे मत लेना, मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि बाकी जो नॉन मुस्लिम एक्सपैट्स काम कर रहे हैं सऊदी अरब में, उनको शराब मिलेगी, इसकी अभी तक ऑफिशियल कोई खबर नहीं है। खबर सिर्फ यही आ रही है कि जितने भी नॉन मुस्लिम डिप्लोमेट्स होंगे सिर्फ उन्हीं को मिलेगा शराब। डिप्लोमेट्स को हिंदी में राजदूत बोलते हैं, जो एम्बेसी में लोग काम कर रहे हैं। क्योंकि देखिए यूरोप के साथ में सऊदी का अच्छा रिश्ता है, अमेरिका के साथ में अच्छा है, आप लोग जानते हो। और यूरोपियन के लिए क्या है भाई, वो लोग के लिए तो नशा ये कॉमन है, बिना शराब का वो लोग तो रहते नहीं है। मॉर्निंग वॉक में भी जाते हैं तो हाथ में दारू रहता है उनका। तो वो लोग जो है ना, आई थिंक saudi को प्रेशर करते थे। काफ़ी टाइम से ये खबरें आती थी कि नियोम जब ओपन होगा उस समय शराब ओपन हो, ओपन रहेगा सबके लिए। फिर बहुत सारे राजशाही ख़ानदान के लोग स्टेटमेंट देते थे कि नहीं, ऐसा फ़िलहाल कोई प्लान नहीं है। अभी देखिए खबर ये आ रही है कि सऊदी हुकूमत का विज़न 230 जो है, एक विज़न है ना सऊदी अरब का, एक लक्ष्य है, 2030 तक बहुत कुछ बदलेगा, बदल भी रहा, आप लोग देख भी रहे होंगे। इस पर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा कि पिछले कुछ सालों में, 5-7 सालों में क्या-क्या बदला है सऊदी अरब में, शॉकिंग चेंजेस हुए हैं, उस पर एक डिटेल वीडियो बना दूंगा, वो वीडियो को मिस मत करना आप लोग। तो बहरहाल इस वीडियो में इतना ही कि जो डिप्लोमेट्स हैं उनके लिए शराब ओपन हो रहा, बाकी लोगों के लिए नहीं। इसके अलावा लिमिट में भी रहेगा, प्लस उसमें रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा, जो डिप्लोमेट्स होंगे उनको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स उनको अप्रूव करेंगे। इसके अलावा कोई बंदा अपना ड्राइवर को नहीं भेज सकता कि जा भाई मेरे लिए शराब लेके आ, वैसा नहीं, स्ट्रिक्टली मॉनिटर करेंगी saudi हुकूमत। बट शराब जो है ओपन हो रहा है। क्या राय है आप लोगों का, क्या कहना है, कमेंट करके बताइए। चलिए मिलता हूँ दूसरे वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।